Welcome to Learn4Exam. My name is Gurpreet Singh. In this video, we'll talk about non-IIMs form filling. So so, अगर आप cat exam दे रहे हैं तो ऐसे बहुत सारे कॉलेजेस हैं जो cat को लेते हैं बट उनका फॉर्म अलग से भरना होता है। और यही एक क्वेरी थी एक स्टूडेंट की कि क्या सच में उनका फॉर्म अलग से भरना होता है या फिर cat के साथ जैसे IIMs भरे जाते हैं तो ये भी भरे जाएंगे ऑटोमेटिक। ऐसा नहीं होता, इनके फॉर्म अलग से भरे जाते हैं। आप देख सकते हैं, मैंने उसको प्रॉमिस किया था संडे को मैं वीडियो डाल दूंगा, तो आज संडे मॉर्निंग मैंने इसलिए वीडियो डाल दी है। और भी मैंने बहुत सारे प्रॉमिस अपने फुलफिल कर दिए हैं, जितने आप देख सकते हैं स्क्रीन पे आपको दिख ही रहा होगा। जिसने जब बोला कि मेरे कोई वीडियो चाहिए, मैंने उसके टाइम बताया कि भैया इस समय वीडियो डाल दूंगा या उससे पहले डालिए, तो वो वीडियो पब्लिश का भी मैंने मैसेज किया है, ठीक है। So I always fulfil my promises. अगर आपको कोई भी स्पेशल वीडियो की डिमांड है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन खोला भाई, कमेंट करिए, मैं हंड्रेड वन परसेंट हर किसी का रिप्लाई देता हूँ। अगर रेलेवेंट होगा तो पक्का रिप्लाई मैं दूंगा, बट लेटेस्ट वीडियो पे देना, ठीक है। अगर ये लेटेस्ट है तो इस पे दीजिए, अगर ये दस दिन पुरानी होगी तो आप लेटेस्ट पे जाके ही फिर कमेंट करिएगा, इस पे मैं रिप्लाई नहीं दे पाऊंगा क्योंकि ऑलरेडी मैं नए पे दे रहा होता हूँ, ठीक है। सो अब स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले ऑल एज ऑलवेज इस नंबर पे प्लीज आप व्हाट्सएप करके सेव कर लेना इस नंबर को। यहाँ पे आपके बहुत सारे पैसे बचेंगे और अभी तो मैं आपके बहुत सारे पैसे बचाने ही वाला हूँ। अगर आपको अपने पैसे बचाने हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, इधर व्हाट्सएप करें, आप पूछ सकते हैं कौन सा फॉर्म भरना है कौन सा नहीं। अभी मैं आपको बहुत सारा आइडिया दे भी दूंगा वैसी वैसी, साथ साथ फॉर्म फिलिंग असिस्टेंस आपको मिल जाएगी, लास्ट मिनट क्वेरीज। और याद रखिएगा संडे को नो रिप्लाई, हमारे ऑफिस टाइमिंग है दस से छः, इस समय हम रिप्लाई करेंगे। अब सबसे पहले बढ़ते हैं FMS पे। मैंने स्टार्टिंग की ऐसे डाउनफॉल के टाइम में मैंने कॉलेज को रखा है यहाँ पे, मतलब टॉप फिर नीचे, उसके नीचे टॉप, फिर उसके नीचे टॉप, ऐसे ऐसे करते करते, पर सारे अच्छे कॉलेज हैं, ये भी याद रखिएगा। सबसे पहले हम बात करते हैं FMS की। अगर आपके पास S C S T O B C quota है या ई डब्ल्यू एस कोटा है, हंड्रेड वन परसेंट आपको ये कॉलेज भरना चाहिए, ठीक है। अब कब भरना चाहिए, ठीक है, और क्या प्रोसीजर है, कोई स्पेशल बात है कि नहीं, मैं आपको चीज़ बता देता हूँ। मैं इसकी हर कॉलेज की जितने भी कॉलेज लूँगा Fees बताऊंगा, सेकंड चीज़ उसका एक एवरेज पैकेज का आपको आइडिया दूंगा, Fees का भी एवरेज आइडिया दे दूंगा और सैलरी पैकेज का भी एवरेज आइडिया दे दूंगा। साथ ही साथ इसमें इसका फॉर्म कब भरना चाहिए वो बता दूंगा, और अगर कोई स्पेशल बात है तो वो, जैसे कि स्पेशल बात क्या है, ओबीसी एससी एसटी इनकी कट ऑफ काफ़ी ज़्यादा नीचे चली जाती है, मतलब कि जनरल हो तो 99 प्लस ही चाहिए, ओबीसी हो तो 90 प्लस भी चल जाएगा, और अगर एससी एसटी तो 80 70 में भी हो जाएगा काम। अब FMS की Fees जो है that is around two lakh rupees, ठीक है, दो लाख के आसपास जाती है। एवरेज पैकेज भैया थर्टी प्लस ही रहने वाला है, तो भाई बहुत ही बढ़िया है कॉलेज, बत्तीस तैंतीस के आसपास होगा, मैंने आपको एवरेज एवरेज बता रहा हूँ, ठीक है। और कब फॉर्म भरना है, right after your CAT, right after your CAT, before result but after CAT, after CAT but before result, ये याद रखिएगा। आपके हाथ में रिजल्ट नहीं आया बट आज आपने cat exam दिया, आज रात को आपको लग रहा है कि यार हो जाएगा मेरा, आ जाएंगे मेरे, मैं ओबीसी वालों मेरे 95 आ रहे हैं, मुझे लग रहा है 90 आ जाएंगे, मेरे 95 आ जाएंगे, तो आप बस बिंदास FMS का फॉर्म भरिए, हंड्रेड वन परसेंट रिकमेंडेड।
दूसरा आया था MDI गुड़गांव और गुरुग्राम जैसे कह देते हैं, मैंने अभी दिल्ली के सारे टॉप लिए। तो MDI गुरुग्राम जो है वो भी एक अच्छा कॉलेज में आता है, टॉप कॉलेज में आता है। इसके लिए आपकी जो कट ऑफ जाएगी वो भी आप मान के चलिए नाइन्टी सेवन, नाइन्टी एट के आसपास रहती है। इसके बहुत सारे वेरियस अदर प्रोग्राम्स भी है, तो 95 भी आप ले सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे ओबीसी या एस सी एस टी का ज़्यादा कुछ चलन वलन है नहीं क्योंकि प्राइवेट में आता है, तो आप इसको जरूर से रिकमेंडेशन में अपनी ले सकते हैं अगर आपकी 95 प्लस आ रही है। But the only problem is कि इसका जो फॉर्म है वो भाई साहब आपको CAT से पहले ही भरना पड़ेगा। तो cat exam देने से पहले आपको भरना होगा। अगर आपके CAT के मॉक्स के अंदर 95 प्लस परसेंटेज आ रही है तो आप 100% आप MDI गुड़गांव को भर सकते हैं, वरना आप छोड़ सकते हैं। इसकी Fees जो रहेगी वो 25 के आसपास रहने वाली है Fees, और जो एवरेज पैकेज होगा वो 25-30 के बीच में ही रहने वाला है, ठीक है। मुझे एग्जैक्ट पता नहीं Fees, पर 25 के आसपास होती है। Next is IIFT। IIFT के दो कैंपसेस हैं। पहले IIFT अपना एग्जाम कराता था, फिर उन्होंने पिछले साल ही छोड़ दिया, अब वो, वो भी CAT लेते हैं। IIFT का दिल्ली और IIFT का कोलकाता। अगर आपको दिल्ली कोलकाता में मिल रहा है तो इट्स अ गुड कॉलेज डेफिनेटली, और इंटरनेशनल बिजनेस के लिए बहुत जाना जाता है, ये स्पेशलिटी हो गई। तीसरा फॉर्म कब भरना है भैया, इसका फॉर्म अभी कोई ट्रेंड बना नहीं है, तो जब भी आएगा मैं इसके ऊपर एक वीडियो बना दूंगा और तब आप देख लीजिएगा कब भरना चाहिए कब नहीं भरना चाहिए, ठीक है, क्योंकि इनकी डेट और वेट का भी कुछ पता नहीं है। वैसे तो शायद आफ्टर CAT आपको मौका मिल जाएगा। दूसरी चीज़ की एवरेज सैलरी वो 25 से 30 में रहेगी, जो इसकी Fees है वो भी आपकी 20 या 25 के बीच में कहीं तो होगी, ठीक है, अगर आप नहीं बढ़ाएंगे तो इतने रहेगी। उसके बाद एसपी जैन। अब एसपी जैन की अगर हम बात करते हैं तो ये बहुत ही अच्छा कॉलेज है, मेरा तो बहुत फेवरेट कॉलेज में से एक आता है। यहाँ पर एक स्पेशलिटी सबसे पहले बताता हूँ आपको। सबसे बड़ी स्पेशलिटी इसकी ये है कि अगर आपके 85 परसेंटाइल भी आ गए आप इसमें एडमिशन ले सकते हैं। तरीका क्या है वो मैं आपको समझा देता हूँ। आपके 10th 12th ग्रेजुएशन में अगर 80 से अबव है तीनों में, तो आप 101% इसका फॉर्म भरें, आपको इसकी जीडीपी की कॉल आ जाएगी। कॉल आती है अगर आपने जीडीपी अच्छा दे दिया, नो मैटर आपकी 85 हो 86 हो, बस 85 से ऊपर होनी चाहिए सारे सेक्शन के अंदर भी और ओवरऑल भी। तो अगर आपकी 85 से ऊपर है आपने कन्वर्ट कर लेना है। ये होता है, ऐसा नहीं कि भाई किसी का होता होगा, बहुतों का हो जाता है 85 पे, ठीक है, 86 पे 87 पे हो जाता है बहुतों का। बस याद रखिए you have to be in toppers list. अगर आप ये, ये क्या अच्छा लगता है मुझे कि अगर कोई बच्चा टॉपर रहा है थ्रू आउट लाइफ, अगर उसका एक दिन CAT में हक दिया उसने, भाई उसका गलत हो गया गलती से, उससे उस दिन नहीं आए मार्क्स, तो और भी 85 इतने बुरे मार्क्स नहीं होते, तो उसको बिल्कुल ही छोड़ देते हैं iim तो बिल्कुल यार चलना निकल तू साइड में, तू है कौन, ऐसा नहीं करना चाहिए ना। वो उसका रिकॉर्ड तो देखो कितना जबरदस्त रिकॉर्ड है। तो एसपी जैन इसको ऐसे बच्चों को अवार्ड करता है। और यहाँ पे सबसे बड़ी बात क्या है, 250 सीट्स ही है बहुत सालों से, तो ये काफी अच्छा कॉलेज माना जाता है, बहुत ही जबरदस्त कॉलेज है। एसपी जैन ग्लोबल अलग है, ये अलग है, SPJIMR, ठीक है, इसका नाम है SPJIMR। तो SPJIMR और एसपी जैन ग्लोबल ये दोनों अलग अलग है, दोनों हैं तो एक ही फैमिली के, भाई के दूसरे के, बट ये अच्छा है, ठीक है, ये वाला अच्छा है, इसमें जाना है, SPJIMR में जाना है, तो याद रखिएगा इसका फॉर्म भर सकते हैं। Fees इसकी वही 20-25 के बीच में कहीं होगी, 25 के आसपास ही होगी, एवरेज पैकेज 25-30 के बीच में कहीं होगा, ठीक है। नेक्स्ट इज IITs।
ये सबसे बढ़िया बात है कि अच्छा इसका फॉर्म कब भरना है, आपको बिफोर cat ही भरना है, ये भी याद रखिएगा। तीसरा पॉइंट मैं भूल गया था, before CAT and before result, सब कुछ पहले ही। जैसे MDI गुड़गांव है, ऐसी SPJIMR है, इसका पहले ही भरना पड़ता है। यही दो हैं जिनका पहले भरना पड़ेगा, बाकी सब आप बाद में भी कर सकते हैं। आई आई टी इसका तो रिजल्ट के बाद भी भर सकते हैं, तो इतना कोई मतलब वो आंसर किया आने के बाद आप भर सकते हो। और ये फॉर्म ही तब खोलते हैं तो इसका कोई इशू नहीं रहता। और इसमें बहुत सारे जैसे आई आई टी दिल्ली हो गया, जैसे मैं पढ़ा हूँ, आई आई टी बॉम्बे हो गया, then we have I I T Kharagpur हो गया, आई आई टी धनबाद हो गया, आई आई टी मंडी हो गया, बहुत सारे ऐसे आई आई टीज़ हैं जहाँ से अब MBA हो रही है, आप उनका फॉर्म भर सकते हो। आ, कुछ आई आई टीज़ में अभी भी है कि आपको इंजीनियर होना ज़रूरी है, चार साल की डिग्री होना ज़रूरी है, वो आप चेकआउट कर लेना या फिर आप फॉर्म फिलिंग के टाइम पे आपको पता चल जाएगा, ठीक है। आ, मैं सभी की एवरेज आपको ये बताता हूँ कि जो टॉप है जैसे कि आई आई टी दिल्ली, आई आई टी बॉम्बे, इनकी एवरेज सैलरी भी ज़्यादा अच्छी है, पच्चीस से तीस के बीच में है, और इनकी जो Fees है वो भी काफ़ी ठीक ठीक है, दस से बारह या पंद्रह तक ही जाती है। तो आई आई टीज़ की सबसे अच्छी बात क्या है, आर ओ आई के बेसिस पे बहुत अच्छे हैं आई आई टीज़। आपको आठ से दस में आपको यहाँ पे Fees लगती है। और मैंने टॉप की बताई है, बाकी सारे और भी आई आई टीज़ हैं, उसके मैं अलग से डेडिकेटेड वीडियो लाऊंगा जिसमें सिर्फ आई आई टीज़ की बात करूंगा, MBA from I I Ts, ये भी एक अलग से वीडियो आ रही है, ये मैंने बताया, आप सोचा नहीं कब तक आएगी बट आएगी जरूर, ठीक है, शायद नेक्स्ट वीक तक मैं डाल दूंगा। ऑलराइट, सो अब आगे बढ़ते हैं। एंड फॉर्म हो गया, Fees हो गई, एवरेज सैलरी हो गई, हाँ सब कुछ बता दिया मैंने, स्पेशलिटी आपको बताई दी। Then we have J B I M S Mumbai. J B I S Mumbai सिर्फ cat के टॉपर्स को ही मिलता है, nine nine point nine nine type वालों को ही मिलता है, ठीक है। और इसका फॉर्म बहुत बाद में आता है, तो आप आराम से भर सकते हो जब आपका मन करे। साथ ही साथ फॉर्म हो गया, स्पेशलिटी बता दी देता हूँ कि ये सीओ फैक्ट्री इसको कहते हैं, बट आजकल बड़े स्कैम की वजह से थोड़ा सा ख़राब है ये कॉलेज। स्कैम एज इन कि सी ई टी और सी मैट में जो बच्चे पैसे देके मार्क्स ले आते हैं, आपको पता चल ही जाएगा, धीरे धीरे आपको कॉल आनी शुरू हो जाएंगी कि सी ई टी में आपके इतने मार्क्स ला देंगे, सी मैट में इतने मार्क्स ला देंगे। अब पता नहीं रुकेगा नहीं रुकेगा इस साल, बट ऐसा होता है, जिसकी वजह से थोड़े से बच्चे इसमें वैसे भी जाते हैं। तो बाकी तो कॉलेज अच्छा है, इसकी Fees बड़ी कम है, fees is around five to six lakhs, average salary इधर यहाँ से आप जाएगी बीस से पच्चीस आपको मिल ही जाएगी, ठीक है। Next is iisc bangalore, बहुत ही ज़बरदस्त कॉलेज भाई, Fees बड़ी कम है, अभी मुझे एग्जैक्टली याद भी नहीं आता, उसमें गैस भी नहीं मारना चाहता। एवरेज सैलरी आपको बीस के अराउंड पे प्लस में मिलेगी, ज़्यादातर पच्चीस के आसपास होगी, ठीक है। तो काफ़ी अच्छा रहेगा ये कॉलेज, बहुत ही प्रीमियम कॉलेज है, मेरी तरफ से हंड्रेड वन परसेंट रिकमेंडेड कॉलेज है। एंड फॉर्म इसका आराम से आप भर सकते हैं। प्लस इसमें यूनिक बात जो है, इसको देखना कि ये कब से है और किसने इसको ओपन किया था, यू विल बी सरप्राइज्ड। तो मैं चाहूँगा आप इसकी हिस्ट्री को पढ़ते हैं, पढ़ा पढ़े, क्योंकि इस कॉलेज के बारे में ज़्यादा रिसर्च किया नहीं गया, ज़्यादा बात नहीं की गई, बहुत ही लेफ्ट आउट रह जाता है कॉलेज। मेरी तरफ से हाईली रिकमेंडेड है, प्लीज़ आप रिसर्च करिए, थोड़ा सा इसको जानिए, हंड्रेड वन परसेंट जानने लायक कॉलेज है। Then we have I M T Ghaziabad. अब यहाँ से आपका tier two kind of college शुरू हो जाते हैं। टीयर टू का मतलब है सबकी जो एवरेज सैलरी होगी, और मैं एवरेज सैलरी नहीं बताऊंगा क्योंकि सबकी एवरेज सैलरी अब टीयर टू के अंदर वो पंद्रह के आसपास ही होगी, बारह पंद्रह बारह पंद्रह बारह पंद्रह ही चलेगी इसके अंदर, बारह सोलह कह लो, किसी किसी की सोलह भी हो सकती है, ठीक है, तो बारह सोलह के बीच में रहेगी।
Fees भी सभी की समवेयर अराउंड अट्ठारह बीस अट्ठारह बीस अट्ठारह बीस ही रहने वाली है, तो सभी की वो भी Fees भी है, मैं बात नहीं करूँगा। स्पेशलिटी की बात करेंगे, फॉर्म फिलिंग की बात करेंगे। आई गाजियाबाद आप बाद में भर सकते हैं, फॉर्म फिलिंग की टेंशन नहीं है। स्पेशलिटी की बात करूँ तो नेगेटिविटी टाइप ही है कि 600 से प्लस का ज़्यादा बैच है, लड़ाइयाँ बड़ी होती हैं इस कॉलेज के अंदर, तो आप देख के जाइएगा, ठीक है। और कट ऑफ 90 प्लस के आसपास यहाँ पे जाने वाली है, ठीक है। और अच्छा, पीछे हमने जो कट ऑफ की बात की थी इस पर बात कर ली थी। और I T I F T की कट ऑफ आपकी 98 99 होगी, एस पी जैन की 85 होती है with profile, without profile 95 plus ही रहती है। आई टीज़ की भी विद प्रोफाइल प्रोफाइल तो है वहाँ पे 99 ही रहती है। टॉप की आई टीज़ की, छोटे वाले आई टीज़ की आप 90 तक मान सकते हैं। जे बी आई मुंबई में आपको होता है 99 है, iisc bangalore भी 98 99 है। Then I M T Ghaziabad की 90 के आसपास रहती है। Then gim goa, इसकी जो कट ऑफ रहती है वो 89 90 रहती है। सैलरी वैलरी वही एवरेज वाली है जो मैंने आपको बताया टीयर टू, और Fees भी उसकी अठारह बीस के आसपास है। फॉर्म फिलिंग आप इसकी भी बाद में कर सकते हैं, बट इसमें एक फ़ायदा होता है, अगर आप पहले फॉर्म भरेंगे तो आपके पैसे बच जाएंगे। राइट आफ्टर your cat अगर आप भरने वाले हैं, इसकी एक आता है वो ऑफर देते हैं जिसमें आप पैसे बचा सकते हैं, तो डेफिनेटली इसको ऑफर को आप जरूर अवेल करिएगा। अगर आप जीएम को भरने का सोचेंगे, टीयर टू को भरने का सोचेंगे, तो डेफिनेटली आप इसमें पैसे बचा सकते हैं। ये इसकी स्पेशलिटी है। साथ ही साथ ये प्रोफाइल बेस्ड है, ये बताना भूल गया था मैं, यहाँ पे प्रोफाइल बेस्ड होता है। तो अभी तक आपने एक सुना था मेरे से एसपी जैन जो प्रोफाइल बेस्ड है, एक जीआईएम भी प्रोफाइल बेस्ड है। जीआईएम में प्रोफाइल क्या होती है, अगर आपके टेंथ ट्वेल्थ ग्रेजुएशन में मार्क्स ठीक ठीक है, साठ साठ भी हो, बट अगर आपने नेशनल खेल लिया, स्टेट लेवल खेल लिया, या ड्रामा कुछ करा हो, या कुछ भी मतलब कोई भी को करिकुलर एक्टिविटीज करी है, तो हंड्रेड एंड वन परसेंट आपको यहाँ से प्रोफाइल बेस्ड कॉल आएगी। अचीवर्स राउंड जिसे कहा जाता है, अचीवर्स राउंड की कॉल आएगी। अगर आपने उस पर कन्वर्ट मार लिया तो मिनिमम पता है कितनी परसेंटेज चाहिए, CAT में चाहिए एट्टी, सी मैट में चाहिए एट्टी, भाई बंदा ले आता है। सोचो 89 वैसे है तो 80 पे कन्वर्ट हो जाएगा तुम्हारा, जिंदगी बदल जाएगी। और वहीं पे मतलब एडमिशन भी उसी समय दे देते हैं, उसी समय अचीवर राउंड में अगर अच्छा आपने परफॉर्म कर दिया तो आपको उसी समय एडमिशन मिल जाएगा। तो बहुत ही ज़बरदस्त लकी रहोगे अगर आपने इसका फॉर्म भर दिया तो, ठीक है। तो मेरे हिसाब से एस पी जैन और जी I am ये वो ज़रूर भरें जिन जिनकी मैंने बताई है कि अगर आप टॉपर रहे हो तो डेफिनेटली भरें एस पी जैन। और अगर आपने अच्छी कोरिकुलर एक्टिविटीज़ करी है, जैसे कोई भी स्पोर्ट्स खेला है या कोई भी कुछ भी गेम खेली है, कोई गायक भी गायक भी हो तो भी आप प्लीज़ इसको जरूर भरिएगा अचीवर्स राउंड के लिए। Then we have Glim Chennai. अब ग्लिम चेन्नई की अगर हम बात करें तो Great Lakes, uncle Bala is a great friend of mine, मतलब he was great friend of mine, अब तो वो नहीं रहे, ठीक है। तो ग्रेट लेक्स चेन्नई एक गाजियाबाद में भी है, सॉरी uh, मैं उसको रिकमेंड नहीं करता, गुरुग्राम में मैं उसको रिकमेंड नहीं करता, पर ग्लिम चेन्नई को मैं हंड्रेड परसेंट रिकमेंड करता हूँ, काफ़ी अच्छे कॉलेज में आता है। और इसकी भी Fees वही अठारह बीस के आसपास रहेगी, एवरेज सैलरी वही बारह से सोलह के बीच में रह जाएगी कहीं पर। एंड uh, इसका जो फॉर्म है वो भी बहुत टाइम तक खुला रहता है, तो ऐसा कोई इशू नहीं है। बट यहाँ पर आपका uh, जो वन ईयर प्रोग्राम है वो भी आप चेकआउट कर सकते हैं, उसके लिए आपको थोड़ा वर्क चाहिए और विद एनमैट स्कोर भी आप ये भर सकते हो वन ईयर प्रोग्राम इनका, ठीक है। टू ईयर प्रोग्राम तो आपको CAT के थ्रू ही करना पड़ता है इनका, क्लियर।
एंड uh, यहाँ पर आपका पिछले साल वाले स्कोर भी चल जाते हैं, ये भी आप एक बार चेकआउट कर लेना अगर आप ग्लिम देख रहे हैं और आपने पहले CAT दिया हुआ है, ठीक है। Then we have X I M B, यहाँ पर आपका CAT चल जाता है। इनका मैं मेन प्रोग्राम की बात कर रहा हूँ, B M business management programme की, एच आर की बात नहीं कर रहा। एच आर में आप एनमेट लगाएंगे, इसके लिए आप CAT ही लगाएंगे। एंड uh, इसकी जो कट ऑफ रहेगी वही 90 के आसपास रहेगी। एवरेज सैलरी इसकी थोड़ी सी ज़्यादा है, सत्रह मतलब बीस के आसपास दिखाते हैं, तो वही उसके आसपास होगी, बीस के आसपास है। And fees is around fifteen to sixteen के प्लस में जाती है, शायद या बीस ही है, पता नहीं मुझे एग्जैक्टली भी याद नहीं आ रहा, बट इसके आसपास इसकी Fees है, ठीक है। यूनिक बात, भुवनेश्वर में इकलौता एक ही कैंपस है। अगर आपको भुवनेश्वर या उड़ीसा साइड कहीं रहते हो तो यही इकलौता है आपके पास जो अच्छा है बहुत और टीयर टू में आता है, तो वो आप चेकआउट कर सकते हैं। Then we have D U, Delhi University के तीन कैंपसेस है, D B E, D F S and D S C. इनकी स्पेशलिटी आप खुद से पढ़ लीजिएगा, इनके नाम में इसकी स्पेशलिटी आपको दिख जाएगी। सबसे बड़ी बात क्या है, आर ओ आई। यहाँ पर आपको जो Fees लगेगी भाई तीस चालीस हजार रुपये, पचास हजार रुपये, साठ हजार रुपये, लाख भी नहीं, सिर्फ हजारों में ही बात हो जाएगी भाई। और अब इनकी कट ऑफ बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, पहले बहुत कम हुआ करती थी, कहीं पे भी नहीं थी, अब तो कट ऑफ इसकी अराउंड शायद 99 के आसपास ही जाती है, ठीक है। तो आप जरूर से चेकआउट कर सकते हो, Fees बड़ी कम है और एवरेज सैलरी इसकी अच्छी लग जाएगी, जो टीयर टू वाली रहती है वैसी वाली आपको मिल जाएगी अच्छी सारी सैलरी, ठीक है। स्पेशलिटी आपको बता दी, आर ओ आई है। Then इरमा, रूरल मैनेजमेंट के लिए बहुत अच्छा कॉलेज है इरमा। अगर आप एफ एम सी जी में जाना चाहते हैं, जैसे अमूल हो गया, इसमें जाना चाहते हो, तो डेफिनेटली आपको ये मैं कॉलेज रिकमेंड करूंगा। इसके साथ आपको इरमा सैट देना होता है, वो आप अपने आप से गूगल कर लेना, आपको पता चल जाएगा इरमा सैट क्या है, कैसे करते हैं। CAT का भी स्कोर चाहिए, इरमा सैट भी चाहिए। और इसकी Fees और एवरेज सैलरी का मुझे अभी आइडिया नहीं, बट एवरेज सैलरी इसकी होगी समवेयर अराउंड बीस के आसपास या पंद्रह के बीच में कहीं पर होगी, ठीक है। Then we have I M I Delhi, ये अगेन tapmi और जी I am और आई एम टी गाजियाबाद जैसा ही कॉलेज है, ये दिल्ली के अंदर है। I am आई दिल्ली, इसकी Fees होगी वही अठारह से बीस के आसपास, इसका एवरेज सैलरी होगा वही पंद्रह सोलह के आसपास, एंड शायद उससे ज़्यादा बढ़ गया है, मैंने लिंक्डइन पोस्ट देखा था, अभी पता नहीं मुझे एग्जैक्टली याद नहीं आ रहा कितना है, बट उसके आसपास ही होएगा। और स्पेशलिटी एज सच तो कुछ खास है नहीं अभी इसकी, बस टीयर टू अच्छा है, आप कर लो, दैट्स इट। और फॉर्म इसका एंड तक खुला ही रहता है। Then we have TAPMI, TAPMI का एवरेज सैलरी वही पंद्रह के आसपास है and fees is around nineteen twenty के आसपास। एंड स्पेशलिटी बस ये कोई अच्छी जगह पर है, बड़ा ही ग्रीनरी ग्रीनरी एरिया है, कैंपस बड़ा लेविश है, जैसे टाप gim goa का है, gim goa का है, वैसे ही इनका भी कैंपस बहुत बड़ा है। आपको जो कैंपस आपका imi delhi में नहीं दे पाएगा वो कैंपस आपको tapmi या gim दे सकते हैं, क्योंकि बहुत लेविश जगह पर बने हुए हैं, ठीक है। And then we have SIMSREE, again R O I based college, बहुत अच्छा कॉलेज है। आर ओ आई के बेसिस पे फॉर्म बहुत देर तक खुला रहता है, tapmi का भी खुला रहता है, इसका भी खुला रहता है। एंड सिमसिटी के अंदर सबसे आपको अच्छी चीज़ मिलेगी R O I which is like कि दो तीन लाख में आपको चौदह पंद्रह लाख का एवरेज पैकेज मिल जाता है। तो जितने भी बच्चे cat देते हैं और उनका स्कोर ज़्यादा अच्छा नहीं आ पाता, वो यहाँ जाते हैं और अगले साल फिर से cat देते हैं और फिर इसको छोड़ देते हैं, फिर किसी और टॉप कॉलेज में चले जाते हैं। ये इस कॉलेज की हिस्ट्री रह चुकी है, हर साल ऐसा होता ही है इसमें, ठीक है। UBS Chandigarh again very good college on the basis of R O I. यहाँ पर आपको uh, जो आर ओ आई लगेगी वो वाला Fees लगेगी वो पचास हज़ार के आसपास होगी, एवरेज पैकेज वही दस के आसपास मिल जाएगा। cat exam लेता है, इसकी भी कट ऑफ नाइन्टी फाइव के आसपास पहुंच गई, पहले कहाँ एट्टी पे हुआ करता था, ठीक है। वही हमने यूट्यूब पे वीडियो बनाई तो सबको बताया और धीरे धीरे करके इसकी कट ऑफ ही बढ़ गई, ऐसा हो जाता है, ठीक है। And that's it for today, all right. And I kept my promise, जो भी मैं वीडियोस के लिए प्रॉमिस करता हूँ मैं डेफिनेटली हंड्रेड परसेंट ट्राई करता हूँ कि मैं उस दिन वो वीडियो डाल ही दूँ बॉस, जबकि मैंने वीडियो बहुत पहले शूट कर ली है, ठीक है, पर डालूँ मैं संडे मॉर्निंग में। अब संडे मॉर्निंग को देख रहे हो कि मैंने ये अभी कब शूट करी है, ये फ्राइडे नाइट ही हो रही है, मतलब मॉर्निंग ही हो रही है अभी तो साढ़े चार बज रहे हैं, ठीक है। फ़ोन मेरा दूर पड़ा हुआ ना मैं दिखाता, ठीक है। ऐसे रात तक लगाना पड़ता है, तभी मैं एक एक दिन में तीन तीन वीडियो डाल पा रहा हूँ और अदरवाइज नहीं डाल पाता, ठीक है। सो सपोर्ट ज़रूर करें, चैनल को शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। देखिए आपका कुछ भी नहीं ले रहा हूँ मैं भाई, बस आपका सपोर्ट ही चाहिए, दैट्स इट। आपको तो फ्री सर्विसेज कितनी सारी दे रहा हूँ, क्या पैसे बचा रहा हूँ, आपको चैनल पे भी बता रहा हूँ, साथ डायरेक्ट मैसेज भी डालता हूँ, यहाँ पे स्कैन करके आप ज्वाइन भी कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दिया हुआ है। स्पेशल कोर्सेज है, फ्री कोर्सेज है, ई बुक है हमारी, टेस्ट सीरीज है हमारी, या फिर आप Learn4Exam डॉट कॉम पे आके सब कुछ चेकआउट भी कर सकते हो। आपको फ्री की पीडीएफ भी दे रहा हूँ, CAT syllabus, blueprint, study plan, उसमें ऐसा कोई ऐड ऐड भी नहीं लगाया हुआ मैंने, ठीक है। तो आप आराम से उनको भी चेकआउट कर सकते हैं। एनमैट का भी सिलेबस और एनमैट का भी स्टडी प्लान आप ले सकते हो इसी नंबर पे व्हाट्सएप करके। सो डेफिनेटली लाइक बनता है यार, लाइक करें अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लग रही हैं। कोई भी तारीफ करनी हो तो नीचे कमेंट सेक्शन खुला है, वहाँ पे भी आप लिख सकते हैं। And thank you very much, bye bye.